नमस्कार। इस वीडियो में हम standard SOP form and standard POS form के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हम एसओपी फॉर्म क्या होती है और पीओएस फॉर्म क्या होती है उसके लिए हमने डिस्कस किया था। इसके अंदर स्टैंडर्ड टर्म और आ गई है, तो क्या होता है ये? कोई भी इक्वेशन ले ली जो एसओपी फॉर्म है, सम ऑफ प्रोडक्ट, ये तीन प्रोडक्ट है, इनका सम यानी सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, तो F is equal to this. This equation has three literals A B and C, तीन लिटरल से बना है। It will become standard form if each term contains all the literals और वेरिएबल्स। यानी ये जो टर्म है प्रोडक्ट, इसमें तीनों वेरिएबल या लिटरल होने चाहिए। यहाँ दो है, यहाँ पे भी दो है, यहाँ दो है, यहाँ ए मिसिंग है, यहाँ बी मिसिंग है, यहाँ सी मिसिंग है। अगर तीनों लिटरल होंगे तो वो स्टैंडर्ड एसओपी फॉर्म में होगी। अब ये कैसे करेंगे? F is equal to this ये दिया हुआ है। अब देखो यहाँ सी नहीं है, तो कोई भी टर्म है, वेरिएबल है, ए बी को एक माने, उसके साथ हम डॉट वन, वन के साथ एंड फंक्शन ले सकते हैं, क्योंकि A B dot one A B होगा और वन का मतलब होता है सी प्लस सी बार, क्योंकि ए बी है सी नहीं है तो यहाँ ले लिया सी प्लस सी बार। इसी तरह यहाँ बी प्लस बी बार, क्योंकि बी नहीं है, यहाँ ए नहीं है इसलिए ए प्लस ए बार ले लिया। अब इसको अंदर ले लेंगे, A B C, A B C bar, A C bar B, A C bar B bar, B C A, B C A bar. अब जो एक जैसी टर्म है उनको पास पास ले लेंगे इस प्रकार। तो ए प्लस ए ए होता है, ए प्लस ए ए होता है, बाकी वैसी की वैसी टर्म रख देंगे। अब इसको क्रम से जमा देंगे। इसके अंदर जो वेरिएबल है उसको हम वन से लेते हैं तो उसका बार जीरो से हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero one one, one zero zero, one one zero, one one one. तो ये एक तरीके से डेसिमल थ्री होता है, डेसिमल फोर होता है, डेसिमल सिक्स होता है, डेसिमल सेवन, इसलिए इसको लिख दिया M three, M four, M six, M seven. तो यहाँ हम देखते हैं कि एफ का ये मान आया। अब इसके अंदर भी तीनों वेरिएबल हैं, इसमें भी तीनों वेरिएबल हैं, इसमें भी तीनों है, इसमें भी तीनों है। तो ये जो होगी ये होगी स्टैंडर्ड एसओपी फॉर्म। और ये जो टर्म है इनको हम कहते हैं Minterms.
क्या होती है Minterms, इस टेबल से समझते हैं। डेसिमल नंबर है जीरो वन से सेवन, ए बी सी तीन वेरिएबल है मान लो, तो इसके कॉम्बिनेशन क्या हो सकते हैं, ये हो सकते हैं। तो अब अपन Minterms निकालने के लिए we treat variables A B C as one, A B C को वन के रूप में ट्रीट करते हैं, so that A bar B bar C bar क्या हो जाएगा, जीरो जीरो जीरो। तो यहाँ जीरो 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 है तो A bar B bar C bar, A bar B bar C, A bar B C bar, A bar B C, A B bar C bar, A B bar C, A B C bar, A B C. तो इसको M zero, M one, M two, M three, M four, M five, M six, M seven, तो ये Minterms हो जाएगी। तो स्टैंडर्ड एसओपी फॉर्म को हम Minterms के रूप में भी बता सकते हैं। अब हम Minterms का टेबुलर प्रेजेंटेशन करेंगे। किस प्रकार करेंगे, तीन वेरिएबल हैं तो एक वेरिएबल इधर ले लिया, दो वेरिएबल इधर ले लिए, तो इनके कॉम्बिनेशन से ये आठ बॉक्स बनेंगे। ए बार ए, क्योंकि ए को वन माना था तो ये जीरो हो गया, ये वन हो गया। B bar C bar, B bar C, B C, B C bar, जैसे कार्नो मैप में होता है वैसा का वैसा। तो ये zero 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 one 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 zero, तो ये बॉक्स इन दोनों से मिलकर बनेगा, ये इन दोनों से मिलकर बनेगा, तो ये एम जीरो हो जाएगा, M one, M two, M three, M four, M five, M six, M seven, ये क्रम रहेगा इसका। Function F in standard SOP form can also be written in terms of minterms. Minterms के रूप में भी लिख सकते हैं, जैसे अभी हमने ज्ञात किया था ये फंक्शन, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं M three plus M four plus M five plus M seven, sigma M three four six seven, where sigma stands for ORing of M terms. ये ओरिंग हो रहा है, और फंक्शन है तो ORing of M terms. If you want to represent F this in tabular form, इसको टेबुलर फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो we simply place one for the given minterms. जो Minterms इसके अंदर आ रही है उसके लिए वन लिखेंगे, and zero at the remaining M value, जो एम वैल्यूज इसके अंदर नहीं उसके लिए जीरो रखेंगे। Here looping of ones in done, one की लूपिंग करते हैं, वही पेयर बनाते हैं, क्वेट बनाते हैं, ऑक्टेट बनाते हैं, रोलिंग हो तो रोलिंग करते हैं, और the final result is obtained in SOP form, और जो रिजल्ट आएगा वो एसओपी फॉर्म में आएगा। तो सिंपल जो कार्नो मैप होता है उसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो उसका रिजल्ट भी एसओपी फॉर्म में आता है, और Minterms जो से जो कार्नो मैप बनाते हैं उसका रिजल्ट भी एसओपी फॉर्म में आता है।
अब दूसरा लेंगे स्टैंडर्ड पीओएस फॉर्म, मानक पीओएस स्वरूप, ये क्या होता है। तो सब पहले हमने पीओएस फॉर्म ज्ञात की थी फंक्शन की एफ, यानी प्रोडक्ट ऑफ सम्स, ये भी सम है, ये भी सम है, ये सम है, इनका प्रोडक्ट, ये है प्रोडक्ट ऑफ सम, तो ये पीओएस फॉर्म है। लेकिन स्टैंडर्ड नहीं है क्योंकि हर सम के साथ तीनों वेरिएबल होने चाहिए, यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो है, तो यहाँ तीन लाने, यहाँ पे भी तीन लाने, यहाँ पे भी तीन लाने। तो function f has three variables और literals A B C. So if each term of equation three contains all the three variables then it is called standard POS form. This is done as follows. ये ऐसे करेंगे, ये दिया हुआ है। अब इसके अंदर अपन क्या ऐड कर सकते हैं, जीरो ऐड कर सकते हैं, इसमें भी जीरो ऐड कर सकते हैं, इसमें भी जीरो। तो जीरो का मतलब यहाँ सी नहीं है तो इसको सी सी बार जो कि जीरो होता है। ये हो गया बी बी बार, ये प्लस है, ये हो गया ए ए बार, यहाँ बी नहीं था, यहाँ ए नहीं था। अब हम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा देंगे, A plus B plus C C bar था तो वो A plus B plus C और A plus B plus C bar, इसी तरह दूसरों के साथ भी हो जाएगा। जो सेम है वो एक साथ लिख देंगे, तो A plus B plus C, A plus B plus C, यानी ए डॉट ए, ए होता है तो एक ही बार आ जाएगा, ए भी एक ही बार आ जाएगा ये। फिर अब इसमें, अब इसमें ए बी सी को जीरो मानते हैं तो A bar B bar C bar one हो जाएगा, तो A bar C bar one हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero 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 one zero one zero one zero one, तो ये हो जाएगा M zero M one M two M five. कैसे लिया आप देखते हैं। फॉर मैक्स टर्म्स यानी P O S we treat A B C variables as zero so that A plus B plus C zero plus zero plus zero M zero. Table से समझें, जीरो से सेवन डेसिमल दिए हुए हैं, ये सारे कॉम्बिनेशन हो गए। यहाँ A plus B plus C, A plus B plus C bar, इसको सी बार लेंगे, वन है, ये बी क्योंकि इन ए बी को जीरो मानते हैं, तो ये मैक्स टर्म आ जाएगी। The function f in standard POS form can also be written in terms of max terms. तो ये स्टैंडर्ड पीओएस फॉर्म में एफ फंक्शन, इसको मैक्स टर्म के रूप में भी लिख सकते हैं। तो ये फंक्शन दिया हुआ है, तो ये M zero dot M one dot M two dot M five end function है, तो इसको लिखेंगे pi M zero one two five, where pi stand for for ending of M values, M values की एंडिंग, एंड फंक्शन आ रहा है। अब Minterms की तरह मैक्स टर्म का भी टेबुलर रिप्रेजेंटेशन करेंगे।
जैसे पहला जीरो होता है फिर वन होता है, zero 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 one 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 zero, minterms के लिए भी ऐसे ही था। लेकिन यहाँ जीरो हमने ए बी सी के लिए लिया है और one A bar B bar C bar के लिए लिया है, तो ये उल्टा हो जाएगा। जहाँ पहले वहाँ बार लगा था वहाँ बार हट जाएगा और जहाँ नहीं लगा है वहाँ बार लग जाएगा। तो Minterms में ए बार ए था तो यहाँ ए ए बार हो गया। इसी तरह यहाँ बी बार सी बार था तो बी सी हो गया। ये सब चेंज हो जाएंगे। तो ये M zero, M one, M two, M three, M four, M five, M six, M seven, इस प्रकार हो जाएगा। Now if we want to represent F this in tabular form, इसको टेबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसमें Minterms का बिल्कुल उल्टा करेंगे। टेबल में भी बिल्कुल अलग हो गया, जहाँ बाहर था वहाँ नहीं था और जहाँ नहीं था वहाँ बाहर लग गया। तो यहाँ क्या करेंगे, तो we simply place zero for the given max terms. वहाँ Minterms के लिए हमने वन लिया था तो यहाँ मैक्स टर्म के लिए हम जीरो लेंगे और जो मैक्स टर्म इसके अंदर नहीं है उसके लिए हम वन लेंगे। तो ये कार्नो मैप अलग तरह का हो गया। अब इसमें जीरो इंपॉर्टेंट होंगे। To simplify the function f using K map, looping of zeros is done. अब जीरो की लूपिंग करेंगे इसमें। Minterms के लिए हम वन की लूपिंग करते हैं और जो रिजल्ट आता है वो एसओपी फॉर्म में आता है, लेकिन इसमें जीरो की लूपिंग करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो पीओएस फॉर्म में आएगा। तो इस प्रकार एसओपी और पीओएस फॉर्म की स्टैंडर्ड फॉर्म होती है और Minterms और मैक्स टर्म होती है।